Good morning dear student and welcome back to my youtube channel let's discuss dear student today we are going to discuss class 9 subject science and worksheet number 36 and this worksheet for 1st of October 2021 so आज हम motion chapter में graphical representations of motions को देखेंगे तो basically यहां पे dear student यह दिया गया जो एक graph है जिस तरह से आप graph बनाते है तो यह हमारा समय दर्स आ रहा है और यह हमारा क्या दिखा रहा है हमारा यह dear student यह distance दिखा रहा है ठीक है और यह एक straight line graph है ठीक है तो यह देखें graphical representation उसके बाद जिस तरह से आप graph बनाते है यहां से यह क्या कर रहा है यह हमें मर्ज कर रहा है ठीक है तो आपको यह दिखाना है जो यह क्या है यह easily जो है ना क्या कर रहा है जैसे यह एक समान यानि कि distance भी equal है और इसका मतलब समय के साथ साथ इसका distance equal में जा रहा ठीक है तो इसको हम कह सकते है यह जो हमारा graph है ठीक है तो यह distance time graph है ठीक है moving with uniform speed state line का ठीक है तो उसी तरह इसको जो जब solve करने के बाद इसका आपका answer यहां पर आ जाता जो कि बहुत है असान है अब देखे इसमें आपको देख लेजी यहां पर आपको क्या क्या फाइंड करना है यह देखे एक graph है यहां पर आपको एक triangle है तो इसको आप find करने के लिए triangle को जह क्या करेंगे plus कर देंगे और area यह और इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगे यहां पर इसमें जो हमें ABCD यानि rectangle का भी area निकालना पड़ेगा फिर जाकर कि 216 इसका आपका answer आ ठीक है तो य यह जात रखना यह जात रखना और यह जात रखना आपसे पूछा जाएगा option देतेगा चारा पूछे का non uniform accelerations बता तो यह ही answer होगा non uniform accelerations retardations का बता आप तो यहा था होगा uniform acceleration यह option होगा और uniform velocity यह option होगा ठीक है अब इसमें बेहदी आसान से प्रस्न है पहला प्रस्न है चली इसका अंसर देखते हैं दूसरा तीसरी को भी देखते हैं तो पहले प्रस्न का जोने study the given time graph car calculated speed of the help of the time graph तो यह देखिए इसका speed निकालना तो देखिए यहां one का यहां पर क्या हो जागा इस two minus one ठीक है यानि यह समय को दर साथा यह दूरी को दर साथा ठीक है यहां पर लिख सकते है यह इस two minus तो इसी तरह से जोने यह देखिए इस two sixty है टोटल यहां पर 60 है 60 में से आप जो है क्या करेंगे माइनस 40 को कर देंगे यहां कितना है यानि 40 को कर देंगे तो 40 60 में से 40 गया तो कितना वचा हमारा और six minus four तो यानि 20 अपर में two तो यानि यह 10 मीटर हो जाएगा पर सेकेंड ठीक है अब इसको दूसरा है डियर स्टुरेंट ड्रो दा लाइन distance time graph of the object of the following यानि distance time graph आप देख लिजे यह रहा आपका distance time graph ठीक है इसको आपको याद रखना है यह आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे बी है आपका object moving non uniform में तो यह रहा आपको इससे याद कर लिजे अब आपको इसमें जोना देखना if the velocity of time graph of object is a straight line parallel to the x-axis what will the acceleration the acceleration is the rate of the change of velocity the graph is straight line parallel to x-axis so velocity is not changing remains constant since the acceleration will be 0 तब acceleration क्या होता है ठीक है यह लगता है यह वीडियो आपके लिए helpful है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को नहीं है तो चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को सेयर करें फिर मिलता है नेक्स्ट वरक्शन है तो तक के लिए bye bye take care have a nice day